फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है International Labor Organization यानी आईएलओ के अनुसार Covid-19 महामारी की मार से 2020 के पहले तीन क्वार्टर्स में ग्लोबल स्केल पर वर्कर्स की इनकम में 10.7 परसेंट यानी 3,500 Billion Dollar की जबरदस्त गिरावट आई है। आईएलओ की रिपोर्ट के अनुसार Covid-19 की वजह से श्रम के घंटों का भारी नुकसान हुआ है, जिससे दुनिया भर में वर्कर्स की आमदनी में गिरावट आई है। आईएलओ के अनुसार सबसे ज्यादा नुकसान लोअर मिडिल इनकम ग्रुप के देशों में हुआ है, जहां वर्कर्स के इनकम का लॉस 15.1 परसेंट तक पहुंच गया है। नेक्स्ट अपडेट है, बुधवार को Chemcon और Computer Age Management Services के IPO को जबरदस्त रिस्पांस मिला। ये इन इशू में निवेश का अंतिम दिन था। मार्केट में लगातार जारी गिरावट के बाद भी IPO में इन्वेस्टर्स की दिलचस्पी बनी हुई है। Chemcon के इशू को 149 टाइम सब्सक्रिप्शन मिला, जो पिछले पांच सालों में सबसे ज्यादा सब्सक्राइब किया गया IPO है। इसके अलावा कैम्स के 2242 करोड़ रुपीस के IPO को भी 47 टाइम्स तक सब्सक्रिप्शन मिला है। नेक्स्ट अपडेट है, Foreign Regulation Amendment Bill 2020 Lok Sabha के बाद अब Rajya Sabha से भी पास हो गया है। राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद ये कानून बन जाएगा। इस बिल के पास होने से अब नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन यानी एनजीओ के लिए विदेश से मिले फंड को इस्तेमाल करना मुश्किल हो जाएगा। इस बिल में प्रपोज अमेंडमेंट्स के अकॉर्डिंग एनजीओ के लिए विदेश से मिले फंड से ऑफिस चलाने के खर्च की सीमा को घटाकर 20 परसेंट कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि एनजीओ को विदेशी सहायता का 80 परसेंट अमाउंट अब उस काम में खर्च करना होगा जिसके लिए फॉरेन से फंडिंग की गई है। नेक्स्ट अपडेट है, देश की सबसे बड़ी car company Maruti Suzuki India ने अपना vehicle subscription program Maruti Suzuki subscribe करने का announcement किया है। कंपनी ने अभी ये प्रोग्राम दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद, गुरुग्राम और बेंगलुरु में शुरू किया है। कंपनी की योजना अगले दो से तीन साल में देश के 60 शहरों में इस प्रोग्राम का एक्सपेंशन करने की है। मारुति सुजुकी के अनुसार उसने इसके लिए Orix auto infrastructure services India के साथ टाई अप किया है। इस सर्विस के तहत कस्टमर मारुति सुजुकी एरेना से new Swift Dzire, Vitara Brezza, Ertiga और नेक्सा से न्यू बालेनो, सियाज और एक्सएल सिक्स लेने का ऑप्शन चुन सकते हैं। मारुति सुजुकी सब्सक्राइब के तहत आपको कुछ मंथली फी देनी होगी। इस फी में मेंटेनेंस, इंश्योरेंस आदि शामिल होगा। यानी बस पेट्रोल भरिए और जितनी चाहे उतनी गाड़ी चलाइए। कस्टमर 12 मंथ से लेकर 48 मंथ्स तक के लिए कार सब्सक्राइब कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है, Public sector की defence company Mazagon Dock Shipbuilders का IPO 29 September को खुलेगा। कंपनी ने IPO के लिए प्राइस बैंड 135 टू 145 रुपीस पर शेयर तय किया है। IPO के तहत three crore five lakh ninety nine thousand seventeen shares की बिक्री की पेशकश की जाएगी। मैजगन डॉक का IPO फर्स्ट अक्टूबर को बंद होगा। कंपनी के शेयर्स को बीएसई और एनएसई में लिस्ट करने का प्रपोजल है। Yes Securities, Axis Capital, Edelweiss Financial, IDFC Securities और जेएम फाइनेंशियल IPO का मैनेजमेंट करेंगी। नेक्स्ट अपडेट है UTI Asset Management Company का IPO 29 September को खुलेगा। कंपनी ने IPO के लिए प्राइस बैंड 552 टू 554 रुपीस पर शेयर तय किया है। IPO 29 September को खुलकर 1 अक्टूबर को बंद होगा। एंकर इन्वेस्टर्स के लिए बिड्स 28 September को ओपन होंगी। Nippon Life India Asset Management और एचडीएफसी एएमसी के बाद यूटीआई एएमसी स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टेड होने वाली तीसरी एएमसी होगी। यूटीआई एएमसी के IPO के तहत एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स द्वारा three crore eighty nine lakh eighty seven thousand eighty one equity shares की बिक्री की जाएगी। नेक्स्ट अपडेट है, Consumer Electrical Goods Company Havells Refrigerator Market में उतर गई है। कंपनी ने अपनी durable consumer goods unit Lloyd के जरिए देश के Refrigerator Market में उतरने का announcement किया है। इस कदम के साथ लॉयड एक fully durable consumer goods brand बन जाएगा। ये ब्रांड पहले से एयर कंडीशनर, एलईडी टीवी और वॉशिंग मशीन सेक्शन में मौजूद है। कंपनी के अनुसार उसने 25 नए inverter technology based direct cool, frost free और side by side refrigerator models पेश किए हैं। कंपनी का इरादा दिवाली तक 25 और नए मॉडल्स उतारने का है। इसके अलावा लॉयड की योजना नवंबर में डिश वॉशर सेगमेंट में भी उतरने की है। नेक्स्ट अपडेट है, अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि जॉनसन एंड जॉनसन द्वारा बनाई जाने वाली Corona vaccine अपने ट्रायल के Final Stage में है। ये वैक्सीन इस साल के एंड तक अवेलेबल हो सकती है। राष्ट्रपति ट्रंप के अनुसार ये सफलता इसीलिए हासिल हो रही है क्योंकि अमेरिका का हर चौथा नागरिक वॉलंटियर है, जिसकी वजह से कंपनी का ट्रायल Final Stage में पहुंचा है। उन्होंने इस अवसर पर अमेरिकी नागरिकों से अपील की है कि वो Corona vaccine के ट्रायल के लिए आगे आएं, जिससे इसके ट्रायल को और गति प्राप्त हो सके। नेक्स्ट अपडेट है, रेलवे की योजना है कि अगले महीने से ट्रेनों की संख्या बढ़ाई जाए। रेलवे ने ये तैयारी इसलिए की है क्योंकि अक्टूबर और नवंबर के बीच पैसेंजर्स की संख्या काफी बढ़ जाती है। पैसेंजर्स की संख्या में हुई इस बढ़ोतरी को ध्यान में रखते हुए अगले दो महीनों में करीब 100 नई ट्रेनें चलाई जाने की योजना बनाई जा रही है। इन ट्रेनों में ज्यादातर ट्रेनें नॉन एयर कंडीशनर कैटेगरी की होंगी। इन ट्रेनों के जरिए त्योहारी सीजन में आम आदमी को काफी मदद मिलने की उम्मीद है। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए thank you.